लोकसबा चुनावों को सभी के लिए सुलब बनाने के उदेशय से मंडी जिला पुशासन ने सुन्दर नगर में दिव्यांग मतदाताओं के लिए एक दिवस्य जारुकता शिविर का आयजन किया सुन्दर नगर में दिव्यांग बच्चों के संस्थान में आयजित शिविर में जिला पुशासन की ओर से मतदान को लेकर बाधाओं को कम करने और चुनावों को सुलब बनाने के लिए किये गए प्रबंधों की जानकारे दी गई शिविर की अध्यक्षता करते हुए अतिरिक्त उपायोकता आशुतोष गर्ग ने कहा कि चुनाव आयोकी दिशानिर्देशों के अनुसार जिला की प्रतीक मतदान केंदर पर दिव्यांग मतदाताओं के लिए विशेश सुविताएं सुनिशित की गई है ताकि उन्हें मत मतदान करने में कोई परिशानी ना आए उन्होंने का कि शया ग्रस्त दिव्यांगों को मतदान केंदरों तक लाए जाने के लिए वहनों और सड़क से मतदान केंदर तक विल्चेर पालकी का विशेश प्रबंद किया गया है चलने फिरने में असमर्थ दिव्यांगों के ल उन्होंने बताय कि हर मतदान किंदर पर सहायता के लिए स्वयम सेवकों की तैयनाती की जाएगी प्रतियक मतदान किंदर में रैंप, दिव्यांग सुलब शौचाले, पेजल और उचित प्रकाश व्यवस्था पर भी बल दिया गया है आशुतोष गर्ग निका कि मतदान किंदर पर द्रिष्टी बाधित मतदाताओं के लिए इवीम पर ब्रेल लिपी मुद्रित साइनेज की व्यवस्था होगी चिले की प्रतियक मतदान किंदर पर डमी बैलट शीट उपलवध होगी जिसकी मदद से वे किस उमिदवार को अपना बोट दीना चाहते हैं डमी बैलट शीट से जान सकेंगे वे इवीम का बटन दबाते ही बीब की आवाज से वोट डालने का पता लगा लेंगे इसके अतिरिक्त शवण बाधितों को इवीम का बटन दबाते ही लाइट संकेतक से वोट डालने का पता लग जाएगा उनके लिए मतदान के इंदरों पर विज्वल संकेतक लगाए जाएंगे अतिरिक्त उपयोक्त ने दिव्यांग जनों से रिवेधन किया कि वे लोगतंतर को मजबूत बराने के लिए मतदान करने के लिए अवश्य पहुचें इस अफसर पर तहसिलदार इलेक्शन राजिश तोमर ने बताया कि दिव्यांग मतदाताओं के लिए मोबाइल एप्लिकेशन बनाए गई है जिस पर दिव्यांग जन किसी भी प्रकार की सहयता के लिए ओनलाइन अनुरूध कर सकते हैं इस अफसर पर उपमनला दिकारी डॉक्टर अमित कुमार श्र्मा सचिव रेडग्रोस सुसाइटी ओपी भाटिया जिला कल्याना दिकारी लेकराम वैद्या CRC इंचार्ज मंजीत स्यानी ITI प्राचार्य विजै कुमार निलम सहीत अन्य गणमान्य व्यक्ति माजुद रहे प्यरोई पोर्ट के चैनाल